हुए। Sunil sir, good morning.
Very good morning.
Sunil sir, ये आ, बहुत कुछ बदल गया लास्ट टाइम जब आपसे बातचीत करी और इस बीच खासतौर पर पिछले तीन चार दिनों की कहानी तो अलग ही निकल के आ गई एकदम से। ये Silicon Valley Bank का Collapse, ये हम कभी सुना भी नहीं था ऐसा कोई बैंक भी है यूएस में।
हम्म। हाँ,
उसके Collapse से हम यहाँ पे पतले क्यों होते चले जा रहे हैं? आपने एसेस करने की कोशिश करी इस SVB का दरअसल कोई इंडिया इंपैक्ट है या नहीं है?
देखिए, एक इकोनॉमी और एक फाइनेंशियल मार्केट के तौर पर जीरो इम्पैक्ट है, ओके, मगर स्टॉक मार्केट की हालत वही नहीं हो सकती है।
हाँ,
क्यों मैं बता रहा हूं ना, ये Silicon Valley Bank, देखिए हर साल यूएस में 500 से 600 बैंक Collapse होते हैं, 500 से 600, क्योंकि ये सब मिड साइज छोटी-छोटी बैंकें बहुत है उधर, और वो वहां पे कंप्लीटली गवर्नमेंट ओन्ड ऐसी बैंक्स नहीं होती है ना।
हाँ।
तो ये Collapse एक नॉर्मल पार्ट ऑफ कैपिटलिज्म है। अब इसका जो इम्पैक्ट इंडियन स्टॉक मार्केट में आ रहा है वो क्यों, उसको समझने के लिए आपको ये समझना चाहिए कि हर बैंक लिक्विडिटी के तौर पर, इंडिया में भी आपको एसएलआर की बात आपने सुना होगा कि स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो, यानी कोई भी बैंक करीबन 9 दफा अपने जो डिपॉजिट का बेस है उसके 8 या 9 टाइम्स मार्केट में बोरोइंग कर सकती है अपने नेटवर्थ के ऊपर, राइट। ये सोचिए कि उन्होंने 70% क्रेडिट डिपॉजिट रखा तो उसके टोटल बैलेंस शीट साइज में 70% लोन में दे दिया। बाकी का जो 30% होता है इंडिया में ना, उसमें 21% आपको एसएलआर स्टैट्यूटरी लिक्विड रेशियो में जाता है और 4% वो सीआरआर में जाता है बाकी। अब जनरली इंडियन बैंक्स में थोड़ा और ज्यादा वो अपना गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को लिक्विडिटी के तौर पर रखते हैं, तो 29-30% रखते हैं, इसलिए 70% क्रेडिट डिपॉजिट रेशियो आता है। अब यूएस में ऐसा रेगुलेशन नहीं है। अब उधर क्या हुआ, जैसे Silicon Valley Bank देखो क्या हुआ है कि उन्होंने, क्योंकि वो एक फोकस्ड एरिया पे ही लेंडिंग करती है, जैसे स्टार्टअप्स, वहां पे उनको एक स्टार्टअप का रिसेंट जो प्रॉब्लम चल रहा था उसके कारण वो स्टार्टअप्स को उतना लेंडिंग नहीं करना चाहती थी। तो अगर पैसा इकट्ठा किया उन्होंने, यही जो स्टार्टअप्स जो उनसे बोरो करते हैं, इसी तरह के स्टार्टअप जिनको बोरोइंग की जरूरत नहीं है, वो डिपॉजिट के तौर पर Silicon Valley Bank को उन्होंने पैसा दे दिया है। तो उनके पास ढेर सारा डिपॉजिट पड़ा था, लेंडिंग के लिए उतना मौका नहीं है क्योंकि माहौल ठीक नहीं था। तो उन्होंने जाके क्या सोचा था कि सेफ है government security, US government security, उसमें अपना पैसे को पार्क कर लिया था। अब इश्यू क्या होती है कि दो चीज, अब जब गवर्नमेंट सिक्योरिटी में पार्क करते हैं तो दो तरह के होते हैं, एक होता है अवेलेबल फॉर सेल, एक तो होता है हेल्ड टू मैच्योरिटी। अगर आप किसी चीज को कहते हैं कि मैं मैच्योरिटी तक होल्ड करने वाला हूं तो उसको मार्क टू मार्केट करने की जरूरत नहीं होती है।
तो वो अगर रखते हैं तो उसको नहीं मार्क में तो उसको बेच नहीं सकते, क्योंकि अब मेच्योरिटी तक उसको रखना है। बाकी का जो आप इन्वेस्टमेंट करते हैं उसको अवेलेबल फॉर सेल, यानी कभी भी मैं बेच सकता हूं, तो एक ट्रेडिंग की तरह होता है, तो उसको रोज मार्क टू मार्केट करने की जरूरत होती है। अब Silicon Valley Bank ने ज्यादातर अवेलेबल फॉर सेल में रखा, क्योंकि उनको अगर फ्रेश लेंडिंग की जरूरत पड़े तो इजीली आसानी से वो गवर्नमेंट सिक्योरिटी को लिक्विडेट करके वो उस लेंडिंग को शुरू कर सकते हैं वापस। ऐसी हालत में इसी टाइम फ्रेम पिछले साल डेढ़ साल में फेड ने इंटरेस्ट रेट को जबरदस्त बढ़ा दिया ना, करीबन 4-5% बढ़ा दिया। तो लॉन्ग टर्म बॉन्ड्स, 30 साल वाले बॉन्ड में क्या होता है कि उनकी दाम गिरती है, क्योंकि जब रेट्स बढ़ती है बॉन्ड का दाम गिरता है। तो उनके अवेलेबल फॉर सेल पोर्टफोलियो में भयंकर मार्क टू मार्केट लॉसेस चढ़ रहे थे, राइट। तो क्या हुआ फिर, उनको किसी एक डिपॉजिटर ने थोड़ा पैसा निकाला तो उनको ये गवर्नमेंट सिक्योरिटीज लॉस पे बेचना पड़ा। एक होती है बुक वैल्यू जो लॉस पे दिखता है, दूसरा होता है एक्चुअल कैश लॉस सफर करना। तो इनका करीबन दो बिलियन डॉलर उन्होंने कैश लॉस उठाया। वो खबर जब फैली तो बाकी डिपॉजिटर्स थोड़ा डर गए, तो पैसा निकालने के लिए उन्होंने रिडेम्पशन रिक्वेस्ट डाला डिपॉजिट से। तो नेचुरली ये होता है रन ऑन द बैंक. तो जैसे आपने समझा, ये बहुत एक sharp rise in US interest rates और एक तरह का रिस्क से मिसमैनेजमेंट, क्योंकि पैसा उनको शॉर्ट टर्म में रखना था, लॉन्ग टर्म ट्रेजरी में नहीं डालना था। अगर उनको वापस जरूरत है तो शॉर्ट टर्म थर्टी नाइंटी डे पेपर ऐसे में जाके रोल ओवर करना बेहतर चीज होता। रिस्क मैनेजमेंट का फेलियर था Silicon Valley Bank का, और उसके कारण कोई भी बैंक इस दुनिया में अगर सभी डिपॉजिटर्स पैसा मांगे तो वो पैसा नहीं दे सकती है ना, क्योंकि लेंड किया हुआ पैसा 3 साल 5 साल 10 साल तक वो लेंड करती है, वो बोरोवर्स थोड़ी जब आप पूछेंगे पैसा वापस कर सकते हैं। तो ये जो रन होगा हुआ उसके लिए फेड ने आके और गवर्नमेंट ने किया कि सभी डिपॉजिटर्स को हम प्रोटेक्ट करते हैं, मगर शेयर मार्केट वाले को नहीं प्रोटेक्ट करते। अब इंडिया की हालत क्यों ये इंडिया में आई, क्योंकि इंडिया में अप टू 30% एसएलआर में रखते हैं, कुछ एचटीएम होता है, कुछ अवेलेबल सेल होता है। अगर ऐसी स्थिति इंडिया में आ गई, यहाँ पे भी आपको इंटरेस्ट रेट जबरदस्त बढ़े हैं, क्या इंडियन बैंक्स का रिस्क मैनेजमेंट में वो इस जो लिक्विडिटी को रखते हैं वो short term available for sale in long term, held to maturity long term, उसको सही तरह से करें या नहीं करिया है, ये किसी ने स्टडी नहीं किया जनरली। तो एक इनिशियल पैनिक रिएक्शन के कारण सभी banking and financial services stocks के ऊपर ये दबाव आ गया था, बस वही बात है। पर मेरे ख्याल में क्योंकि we are much better risk management, RBI की जो एसएलआर की रिक्वायरमेंट जो मॉनिटर करते हैं, स्ट्रिक्ट रूल्स है, कितना एचटीएम में डालें, कितना एएफएस यानी अवेलेबल फॉर सेल में डालें, तो मेरे ख्याल में इंडियन बैंक में रियली कोई रिस्क नहीं है इसका कि ये रेट हाइक के कारण सडनली उनको नुकसान आए। और ज्यादातर यहाँ पे बैंक को गवर्नमेंट का सपोर्ट भी हाजिर है। कभी भी देखिए कुछ ऐसी खबर आती है तो गवर्नमेंट प्रॉम्प्टली स्टेप इन करती है। तो मेरे लिए स्टॉक मार्केट में जो करेक्शन हुआ है वो जस्टिफाइड नहीं है, मगर ओवरऑल एक पैनिक सिचुएशन, एफआईएस ढेर सारे होते हैं, हर एक किसी को इसकी समझ नहीं होती है, तो सेफ, बेटर सेफ देन सॉरी करके वो थोड़ा बेच डालते हैं ताकि इस, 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 इस पोटेंशियल एक सिचुएशन से वो दूर रहे, बस वही बात है। वैसे तो लॉन्ग टर्म इसका कोई इंपैक्ट नहीं दिख रहा है।
तो हमारे में कोई इंपैक्ट नहीं, चाहे बैंकिंग सिस्टम हो चाहे फाइनेंशियल मार्केट्स हो, बारिंग इक्विटीज जो सेंटिमेंट्स पे थोड़ा सा ज्यादा चाल चलती हैं अपनी, उसके बियॉन्ड कोई असर नहीं है, कोई घबराने की जरूरत नहीं है।
नेचुरल।
लेकिन घबराने की जरूरत इसीलिए है कि सत्रह एक सौ के नीचे कल के लोज को वायलेट करके अब भारतीय बाजार इस समय कामकाज करते हुए ऑलमोस्ट एक तिहाई, अब तो आधे परसेंट के आसपास की तरफ हम बढ़ रहे हैं, एक तिहाई फीसदी से ज्यादा की कमजोरी। निफ्टी बैंक आधे परसेंट का दबाव दिखाता हुआ ब्रेथ डिटोरिएट हो रही है। मिड कैप्स तीन चौथाई फीसदी कमजोर, वन ये बेसिकली टू इज टू फाइव का रेशो कह लीजिए। और देखिए कैसे चाल बदल रही है, कैसे ब्रॉडर मार्केट्स में बिकवाली हावी होना शुरू हुई है। दो बढ़ रहे हैं तो पाँच स्टॉक्स इस समय आप कमजोरी के साथ ट्रेड कर रहे हैं और कुछ इंडिविजुअल स्टॉक्स जो इंपॉर्टेंट है वो हाईलाइट कर देता हूं। अदानी एंटरप्राइजेस सात परसेंट दबाव, हमने शुरुआत में दिखाया था पूरा अदानी पैक कैसे दबाव में आ रहा है। अब एंटरप्राइजेस देखिए, एसबीआई हैवी वेट सवा परसेंट की अब वापस कमजोरी, कल तीन साढ़े तीन परसेंट गिरा था, आज देखिए किस तरह का वापस स्लाइड यहां पे देखने को मिल रहा है। आईटी पस्त है, आईटी इंडेक्स खुद ही डेढ़ परसेंट दबाव में है और उसमें कुछ इंडिविजुअल स्टॉक्स मेंशन कर देता हूं। विप्रो स्क्रीन पे खींच के लाइए, एचसीएल टेक दिखाइए, उसके बाद लेकर आइए प्राइवेट बैंकिंग मेजर्स कुछ एसबीआई के अलावा, वो तो सरकारी मेंशन कर दिया था मैंने। इंडसइंड बैंक लग रहा था संभलने की कोशिश कर रहा है, ऊपरी स्तरों से अब दबाव बढ़ना शुरू हो चुका है इंडसइंड बैंक का। एक्सिस बैंक कल ब्यूटीफुल वो हमने सेल आइडिया पकड़ा था सुबह टॉप कॉल के तौर पे, और वो एक्सिस बैंक आज फिर दबाव बढ़ता हुआ एक परसेंट के आसपास की कमजोरी यहां पे देखने को मिल रही है। आ, सु, सुनील सर, ये इन सब के बीच में SVB के इश्यूज के बीच में ऐसा लग रहा है क्या कि टेक्नोलॉजी के ट्रबल्स बढ़ेंगे या बढ़ रहे हैं?
हम्म।
क्योंकि हम लोग सब इंतजार कर रहे थे कुछ क्लियर कट डेटा पॉइंट्स के का कि वो अगर रिसेशन, साइंस ऑफ रिसेशन, दिक्कतें, स्टार्टअप्स, वो सब चर्चा में होता था, इसने थोड़ा सा उसको प्रोफाउंड कर दिया SVB की क्राइसिस ने। तो टेक्नोलॉजी के ट्रबल्स क्या बढ़ने की तैयारी हो रही है? और इस समय सबसे बड़ा डिबेट मेरे जहन में, बैंक्स इस करेक्शन के बीच में जहां कोई इशू नहीं है वर्सेस आईटी जहां पे अब कुछ लग रहा है दिक्कतें, प्रिफर्ड अगर मुझे किसी में ईटीएफ करना हो, सब कहते हैं ईटीएफ के थ्रू एक्यूमुलेट कर लो बाजार को, किसका शुरू करूं, बैंक का कि आईटी का?
हम्म।
मैं कहूंगा बैंक का, क्योंकि एक बैंक इंटरनेशनल एक्सपोजर से इंसुलेटेड है। जैसे यूएस की रिसेशन, रिसेशन हो या ना हो, इंडियन बैंकिंग सिस्टम की लेंडिंग में या डिपॉजिट मोबिलाइजेशन में कोई असर नहीं आने वाला है। तो fundamental business model of banks domestically linked है। तो फर्स्ट यूएस की जो डेटा पॉइंट्स आती है, एक दिन कहती है रिसेशन जल्दी आएगा, एक दिन कहती है रिसेशन नहीं आएगा, कहीं कहती है स्लो रिसेशन होगा। तो ये सब बात से हटके है इंडियन बैंकिंग सिस्टम का एक, जो कहते हैं क्रेडिट एंड डिपॉजिट का फंक्शनिंग। तो मेरे लिए जो भी करेक्शन बैंकिंग सिस्टम में आ रहा है, ये अच्छे क्वालिटी बैंक को खरीदने का एक बहुत बढ़िया मौका है, क्योंकि आपने रिजल्ट सीजन में भी देखा बैंक्स ने कंसेंसस को आउट परफॉर्म किया और आने वाले दिन में डोमेस्टिक कैपेक्स साइकिल का भरपूर फायदा उठाने वाली है बैंकिंग। सो मेरे लिए ब्लाइंड बैंकिंग में जो करेक्शन आता है अक्यूमुलेट कीजिए, नंबर वन। आईटी में बात यह है कि अभी भी गुड क्वालिटी आईटी कंपनी जिनका रोबस्ट बिजनेस मॉडल है ट्रेडिशनल बेसिस पे, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। प्रॉब्लम यह है कि ये फिनटेक और नया इंटरनेट ऑफ थिंग्स और जो स्टार्टअप्स आ गए हैं, उधर उधर दिक्कत होती है, क्योंकि उधर एक तरफ फंडिंग का क्रंच है, दूसरी तरफ क्रिप्टो में जो एक्सपोजर लिया उसके कारण क्रंच है। तो आईटी में मैं कहूंगा एक अलग तरीके से देखना चाहिए। स्टैंडर्ड मॉडल जो है आईटी का, बिजनेस ट्रांसफॉर्मेशन मॉडल, वो अभी भी सॉलिड है। रिसेशन के कारण थोड़ा गिर सकता है। और आईटी में जो दबाव आई थी वो थी कि क्योंकि कोविड के टाइम में बहुत बढ़ गई थी, उसके कारण एक बैक टू नॉर्मल, एक बैक टू मीन का करेक्शन हो रहा है। तो अभी भी शायद और भी पेन थोड़ा होगा आईटी में, मगर लॉन्गर टर्म के लिए मैं आईटी एक सेफ सॉलिड सेक्टर समझता हूं, बारिंग ये नए नए फिनटेक या न्यू एरियाज पे जो जा रहे हैं वहां पे शायद एक माहौल ठीक नहीं होगा। मगर सॉलिड रेगुलर आईटी कंपनीज में मैं कहूंगा कि स्टॉक स्पेसिफिक आप गुड क्वालिटी कंपनीज को अभी भी अक्यूमुलेट कर सकते हैं एक लॉन्ग टर्म तौर पर, यू नो व्यू लेकर।
ईटीएफ लेना है तो वो बैंकिंग का, आईटी में नहीं। आईटी में कुछ इंडिविजुअल स्टॉक जो फंडामेंटली ज्यादा स्ट्रांग दिखते हैं उनमें चाहें तो एक्यूमुलेशन ज्यादा से ज्यादा करिए। लेकिन दिखाइए जरा बाजार स्क्रीन पे, वीरो देख रहे हैं
हम्म।
क्या प्रेशर माउंट हुआ है?
हाँ, देख रहे हैं।